हेलो फ्रेंज स्वागत है आपका मालो फामिली चानल में एक बेवी की लाइफ में आज आने से पेरन्स की responsibilities के list कुछ लंभी सी हो जाती है और इन responsibilities की list में आपके बेवी की hygiene maintain करना भी बहुत ज़ादा important है जब आप अपने बेवी को नहलाते हैं तो उनके mostly body parts तो clean हो जाते हैं लेकिन एक ऐसा body part है जो special attention मांगता है कान जी हाँ आपके बेवी के कान को साफ करना बहुत important है और आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं बेवी की ears को कैसे साफ करें, किन safety tips को ध्यान रखना चाहिए और ear wax build up के बारे में जानने के लिए देखते रही है ये वीडियो लेकिन इससे पहले कि हम इस वीडियो में आगे बढ़ें हम आपको ये बताना चाहते हैं कि आप उन 10 lucky winners में से एक हो सकते हैं जो हर Friday पूरे 500 रुपीज का voucher जीते हैं आपको बस इस वीडियो को अंत तक देखना है और उस शब्द को comment section में mention करना है जो आपको इस वीडियो में मिलता है voucher को redeem करने के लिए description में देगए link पर click करें और Milo app को download करें तो चलिए अब जानते हैं कि बेबी के ears को कैसे clean करना चाहिए बेबी के कान adults के मुकाबले में बहुत ज़रा sensitive होते हैं और छोटी सी भी गलती उन्हें दर्ड, damage या infection कर सकती है इसलिए आपको किसी cotton swaps या फिस stick की ज़रूरत नहीं है अपने बेबी के कान को रुजाना साफ करने के लिए आप एक cotton ball या फिर cotton cloth भी use कर सकते हैं सबसे पहले wash cloth या cotton ball को गुन-गुने पानी में गिला कर ले यूज करने से पहले excess पानी को निचोड ले फिर हलके हातों से बेबी के कान के पीछे और बाहर की skin को साफ कर ले ध्यान रखे कि कभी भी wash cloth या cotton ball को बेबी के कान के अंदर ना डाले इससे उनका ear canal damage हो सकता है अगर आपको बाहरी skin के आसपास के ear wax को ही दिखे तो उसे इग्नॉर करें या हलके हातों से ही cotton ball या फिर cloth की मदद से हटा दें अगर डॉक्टर ने आपके बेबी को ear drops prescribed करे है या उन्हें ear wax रिमूब करने के लिए यूज करना चाहते हैं तो इन steps को follow करें अपने बेबी को side के बल ऐसे लेटाएं जिससे की उनका जो कान है वो उपर की और हो फिर हलके हातों से उनके ear lobe को नीचे और पीछे की ओर pull करें ताकि उनका ear canal खुल जाए ऐसे करने के बार में 5 drops या जितनी pediatrician ने recommend किया हो उतना बेबी के काम में डाल दें अगले 10 minutes तक बेबी को same posture में लेटाए रखें इसके बाद उसे दूसरी side roll कर दीजे और उसके कान के नीचे कोई tissue या कपड़ा रखतें ताकि extra ear drops उसी पर गिर जाए और अपने बेबी के कान में ear drops डालते हुए हमेशा अपने pediatrician की advice को ही follow करें तो चलिए अब जानते हैं कुछ ऐसे safety tips के बारे में जिन्हें आपको अपने बेबी के कान साफ करते हुए हमेशा ध्यान में रखना चाहिए अपने बेबी के कान साफ करते हुए कभी भी cotton swaps या sticks या use ना करें क्योंकि ये आपके बेबी को कोई injury या damage पहुचा सकती है अपने बेबी के कान के अंधरूनी हिस्से में कोई भी चीज, उंगली या कपड़ा ना डाले और उसे touch करना avoid करें अगर बेबी के कान के अंधरूनी हिस्से में आपको कोई ear wax दिखे तो उसे हटाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि ये आपके बेबी के लिए healthy है ये ear wax protection और lubrication का काम करती है और इसमें antibacterial properties भी होती है इसे हटाने से आपके बेबी के कान में कोई damage भी हो सकता है अगर आपको ऐसा लगे कि आपके बेबी के कानों में ear wax का build up हो रहा है या बढ़ता जा रहा है तो भी तुरंत किसी ear specialist या फिर pediatrician से ही consult करें अगर आपका बेबी बार बार अपने कान को हाथ लगाए या फिर pull करें तो हो सकता है कि वो किसी pain में हो या फिर उसे को ear infection परशान कर रही हो तो ऐसे में आपको doctor या फिर pediatrician से consult करना चाहिए Never use cotton swabs, don't insert anything in baby's inner ear, don't remove the ear wax Consult doctor for ear wax built up, consult doctor for pain और infection याद रखें baby के कानों को रोजाना साफ करना बहुत जरूरी है और ये आप उन्हें नहलाते हुए भी कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही ऐसे ही और helpful tips और अपने baby से related में अपने जानकारी और products पाने के लिए Milo app या Milo website को ज़रूर विजिट करें इस वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो यूसफुल लगता है तो प्रीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और comment करके हमें अपने विचार्ज ज़रूर बताएं अपने friends and family के साथ भी इसे important information को ज़रूर शेर करें साथ ही subscribe button पर क्लिक करें और bell icon को press करें ताकि आपको समय समय पर सारी notifications मिलती रहें Thank you for watching